Tonight, the Lord told me that He is going to break the power of loneliness.
आज के दिन परमेश्वर ने मुझसे कहा है कि वो अकेलेपन की सामर्थ को तोड़ देगा।
Many of you have been suffering with loneliness.
आप में से बहुत से लोग अकेलेपन से दुख में पड़े हुए हैं।
In Psalm 68 and verse 6,
भजन संहिता अड़सठ वचन छह कहता है,
the Bible says God sets the lonely into families.
Bible कहती है कि परमेश्वर जो अकेले हैं उन्हें परिवार में बदल देता है।
God is a father.
परमेश्वर एक पिता है।
He created Adam.
उसने आदम को बनाया
Then he created a helpmeet for Adam.
और फिर उसने आदम के लिए एक सहायक को बनाया
And she was an equal partner whom God created for him.
और वो तो उसके बिल्कुल समानता की पार्टनर थी जिसे परमेश्वर ने उसके लिए बनाया
And God built the family.
और परमेश्वर ने परिवार को बनाया,
He built it for Adam,
आदम के लिए इस परिवार को बनाया।
saying Adam should not be alone.
कहा कि आदम को अकेला रहना ठीक नहीं है,
He is suffering with loneliness.
यह अकेलेपन के दुख में पड़ा हुआ है।
I don't want him to be alone.
मैं नहीं चाहता कि यह अकेला हो,
I want to end his loneliness.
मैं इसके अकेलेपन को खत्म करना चाहता हूं।
That is the heart of God.
और यही परमेश्वर का दिल है।
Today he has come to end your loneliness.
आज वो आया है कि आपके अकेलेपन को खत्म कर दे।
That's why he says in 2 Corinthians 6:18,
और इसलिए वो कहता है, दूसरा कुरिन्थियों अध्याय छह वचन अठारह में वो कहता है,
my child, I will be a father to you.
मेरी संतान मैं तुम्हारे लिए पिता हो जाऊंगा।
Open your heart and cry out to me and tell me, Lord, I want you to become my father.
अपने दिल को खोलो और मुझे तुम पुकारो और मुझसे ये कहो कि प्रभु मैं चाहता हूं कि तू मेरा पिता हो जाए।
Jesus, come into my heart.
Yeshu मेरे दिल में आ जा, मुझे तेरी जरूरत है।
I need you. I am lonely.
मैं अकेला हूं मेरे प्रभु, अकेला हूं प्रभु।
I am lonely. How does loneliness come and what does it do?
अकेलापन कैसे आता है और यह अकेलापन क्या करता है?
Loneliness comes into our lives when we don't fear God.
जब हम परमेश्वर का भय नहीं मानते हैं तब अकेलापन हमारे जीवन में आता है।
Loneliness comes because of the guilt of sin.
अकेलापन पाप की दोष भावना के कारण आता है।
Guilt of sin takes us away from other people, takes us away from God.
पाप की दोष भावना हमें दूसरे लोगों से और परमेश्वर से दूर करती है।
In Luke 7:39,
लूका सात उनचालीस में
a sinful woman came to Jesus.
एक पापिन स्त्री यीशु के पास में आती है।
Jesus was having a dinner in the home of a rich man.
यीशु किसी धनी के घर में भोजन कर रहा था।
She never minded others.
उसने दूसरों की परवाह नहीं की।
She stood at the feet of Jesus.
वो यीशु के पैरों के पास आकर खड़ी हुई।
And she was weeping, weeping, weeping.
और वो रो रही थी, वो रो रही थी, वो रो रही थी।
She was not ashamed to weep before all the other people who were criticizing her.
जो लोग उस पर दोष लगा रहे थे उन सब के सामने वो रोने से ही नहीं हिचकिचाई।
Everybody was saying she's a sinner.
सब लोग कह रहे थे ये तो एक पापिन है, लेकिन उसकी आँखें यीशु पर थी।
But her eyes were on Jesus. As she wept at the feet of Jesus,
वो यीशु के पैरों के पास रोती रही
her tears fell on his feet.
और उसके आँसू उसके पैरों पर गिरे।
She was terrified to see the feet of Jesus getting wet with her tears.
उसने देखा कि उसके आंसुओं से यीशु के जो पैर हैं वो भीग रहे हैं
She wiped off the tears from his feet with her hair.
और उसने अपने बालों से यीशु के पैरों को पोंछा
And then she began to kiss his feet.
और फिर वो उसके पैरों को चूमने लग गई
That feet was full of dust.
और वो पैर तो धूल से भरे थे।
Jesus had not washed because the man who had invited him for dinner did not give him water to wash his feet.
यीशु ने अपने पैर नहीं धोए थे क्योंकि जिसने यीशु को भोजन पर बुलाया था उसने यीशु के पैर धोने के लिए उसे पानी नहीं दिया था।
She said, I don't care about the dust in the feet of Jesus.
उसने कहा, यीशु के पैरों के ऊपर जो धूल है उसकी मुझे परवाह नहीं, केवल यही मेरा शरण स्थान है, यही मेरा एकमात्र शरण स्थान है।
He is my only refuge. He is my only refuge. I don't care what others talk about Jesus.
दूसरे लोग यीशु के बारे में क्या कहते हैं उसकी मुझे परवाह नहीं,
I don't care about how others treat Jesus.
दूसरे लोग यीशु से कैसे व्यवहार करते हैं उसकी परवाह नहीं।
But for me, He is the only solution to come out of my loneliness.
मेरे लिए मेरे अकेलेपन में से बाहर निकलने के लिए केवल यही एकमात्र स्रोत है।
She kissed his feet
उसने उसके पैरों को चूम लिया सभी के सामने
before everybody and poured a costly ointment on Jesus.
और उसने यीशु के ऊपर कीमती इत्र उंडेल दिया।
She spent all her money to give an offering to Jesus.
उसने अपने सारे पैसे को खर्च कर दिया कि यीशु के लिए भेंट चढ़ाए।
The Bible says in 1 John 1 9,
Bible कहती है पहला यूहन्ना एक नौ में,
if we confess our sins, He is faithful and just
यदि हम अपने पापों का अंगीकार करें तो वो विश्वास योग्य और धर्मी है कि हमारे पापों को क्षमा करे
to forgive us our sins and purify us from all unrighteousness.
और हमारे सारे अधर्मों से हमें शुद्ध कर दे।
Your spirit will be purified tonight.
आज आपकी आत्मा शुद्ध की जाएगी,
Your body will be purified tonight.
आपका शरीर शुद्ध किया जाएगा, आप यीशु के साथ वापस जाएँगे।
You'll go back with Jesus. How many of you want this great blessing from Jesus?
आप में से कितने लोग यीशु की ओर से इस महान आशीष को चाहते हैं?
Lift your hands and say, Purify me, Lord.
अपने हाथ उठाकर कहें, मुझे शुद्ध कर प्रभु, Purify me, Purify me.
Say in English, Purify me. Purify me. Thank you, Lord.
धन्यवाद प्रभु।
Go in peace.
शांति से जाए,
Your sins are forgiven, says the Lord.
आपके पाप क्षमा हुए प्रभु कहता है।
Let not your heart be troubled.
आपका मन व्याकुल ना हो।
Let's pray, my friends.
आइए मेरे दोस्तों, हम प्रार्थना करते हैं।
Precious Lord,
बहुमूल्य प्रभु,
reveal yourself to your children.
अपने आप को अपनी संतानों पर प्रकट कर
Let them see you now.
और ये अभी तुझे देखने वाले हो जाएँ।
Father, let them experience your love.
हे पिता, ये तेरे प्रेम का अनुभव करने वाले हो जाएँ।
Embrace your children and kiss them.
हे प्रभु, तो अपनी संतानों को गले लगा ले और इन्हें चूम ले प्रभु।
Father, suck their sorrows out of their spirits.
और प्रभु इनकी आत्मा में जितना भी दर्द है, दुख है, सब निकाल ले।
Take away every guilt,
हर एक दोष भावना को दूर कर दे।
every pain and sorrow of their sinful actions. Let it leave them right now in Jesus' name.
इनकी पाप में आदतों के कारण जो भी दर्द है, दुख है, जो सारी परेशानी है, दुर्दशा है, सब दूर हो जाए यीशु के नाम में।
Holy Spirit, fill them, Lord.
पवित्र आत्मा इन्हें भर दे प्रभु, इन्हें बदल दे प्रभु,
Transform them. And let the devil never be able to accuse them.
और शैतान इनके ऊपर फिर कभी दोष न लगाने पाए
No one be able to accuse them.
और कोई भी इन पर दोष न लगाने पाए।
Let your love wash their sins away.
और प्रभु तेरा प्रेम इनके पापों को धोकर दूर कर दे।
Lord Jesus, take away every addiction.
प्रभु यीशु, हर एक बुरी लतों को दूर कर प्रभु, इनकी आत्मा से इसे दूर कर,
Take it out of their spirits. Let all those cravings stop
और ये जो सारी तलब जो इनके अंदर उठती है ये रुक जाए
and let thy Holy Spirit give them peace.
और तेरी पवित्र आत्मा इन्हें शांति देने पाए।
Give them the strength to work very well from today.
प्रभु इन्हें बल दे कि आज से बहुत अच्छी तरीके से काम कर सकें
And let them have a joyful experience in their family life.
और ये अपने पारिवारिक जीवन में बड़े आनंद का अनुभव करने पाए।
In Jesus' name.
यीशु के नाम में, आमीन।
Amen.